Hi everyone, my name is Deepak Gupta. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं static inner class के बारे में, राइट। प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था इनर क्लास क्या होता है, ठीक है, विथ एग्जांपल भी हमने कवर किया था। अगर जहां आपका छूट गया था आप एक बार देख लो, क्यों very very important for the interview purpose, ठीक है। जो इनर क्लास, आपका outer class, static inner class, anonymous inner class, ये सारी चीजें पूछा जाता है इंटरव्यू में। अगर जहाँ आप java की प्रोफाइल पे कहीं इंटरव्यू देने जाते हो तो वहां पूछा जा सकता है, ठीक है, क्लियर पॉइंट। अब इनर क्लास यूज ही क्यों करते हैं, ये चीजें भी हमने डिस्कस किया था। इनर क्लास ही ऐसा क्लास है जो प्राइवेट आउटर क्लास का प्राइवेट डेटा को भी एक्सेस कर सकता है, ठीक है ना। ये हम प्रैक्टिकल भी करके देखे थे, क्लियर पॉइंट। चलिए, अगर जहाँ छूट गया था प्रीवियस लेक्चर एक बार देख लो। आज हम बात करने वाले हैं static inner class के बारे में। चलो हम पहले डेफिनेशन की बात करते हैं, थियोरेटिकल समझते हैं, देन प्रैक्टिकल करेंगे, ठीक है। स्टैटिक आपको पता होना चाहिए कि स्टैटिक कीवर्ड क्या होता है, स्टैटिक वेरिएबल क्या होता है, स्टैटिक ब्लॉक क्या होता है, ये सारी चीजें हम लोग डिस्कस किए हैं, ठीक है। स्टैटिक वेरिएबल भी आप लोग को हमने बताया है, ठीक है। स्टैटिक ब्लॉक भी होता है, स्टैटिक आपका सिंक्रोनाइज्ड ब्लॉक भी होता है, ठीक है। ये सारी चीजें हमने डिस्कस किया है। अगर जहाँ पे स्टार्टिंग से वीडियोस फॉलो नहीं कर रहे हो तो थोड़ा सा समझने में आपको दिक्कत आएगी, तो आप एक बार क्या करो, स्टैटिक वेरिएबल और स्टैटिक ब्लॉक वाली चीजें एक बार देख लो, ठीक है। चलो बात करते हैं static inner class के बारे में। आज क्या होता है, static inner class is a nested class that is declared with the static keyword. It is a class that is associated with its outer class. Clear point? But it does not require an instance of the outer class to be initiated. Outer class के इंस्टेंस की रिक्वायर्ड नहीं होता है, लेकिन अगर जहाँ स्टैटिक कीवर्ड नहीं लगाए तो आउटर क्लास के इंस्टेंस के रिक्वायर्ड होगा, जो प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया प्रैक्टिकल, ठीक है। इसका सिंटैक्स होता है क्लास, आउटर क्लास का नेम, देन यहाँ पे आउटर क्लास जो होगा मेंबर्स मेथड्स दे सकते हो, ठीक है। ये static inner class है और static inner class का ये बेसिकली क्या है, यहाँ पे आप members and methods of the static inner class दे सकते हो। क्लियर है पॉइंट? ये सिंटैक्स है बेसिकली। यहाँ पे देखो मैं इस क्लास के साथ जो इनर क्लास है ना, अब यहाँ पे मैंने स्टैटिक कीवर्ड लगाया तो ये static inner class हो जाएगा। क्लियर है? कीवर्ड यूज करते ही ये क्या बन जाएगा, ये क्लास, ये static inner class बन जाएगा, ठीक है। चलिए हम प्रैक्टिकल समझते हैं, थियोरेटिकल तो समझ गए, प्रैक्टिकल करते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक क्लास बना लेता हूँ। फाइल का नेम मेरा इनर डॉट java है, कुछ भी ले सकते हो आप। मैं एक क्लास बना लेता हूँ, क्लास का नेम दे दिया मैंने यहाँ पे आउटर क्लास, ठीक है। इस क्लास के अंदर हम एक मेथड ले लेते हैं, पब्लिक वॉइड इन्फो मेथड ले लिया, इन्फो, और इस इन्फो के अंदर मैंने यहाँ पे दे दिया, प्रिंट करा दिया कुछ, system dot out dot print L N, और यहाँ पे लिख देता हूं मैं Deepak Gupta, ठीक है, ऐसा कुछ लिख दिया मैंने, ठीक है। या आप ये यहाँ पे <laughs> नेम हटा दो, आउटर क्लास ही लिख दो, इससे क्लियर रहेगा। आउटर क्लास दे दिया, ठीक है। यहाँ पे कुछ प्राइवेट डेटा हम यहाँ पे डिक्लेयर कर देते हैं। Private int x equal to ten दे दिया, ट्वेंटी दे दो, टेन दे दो, कुछ भी, ठीक है, क्लियर है पॉइंट। अब इसी के अंदर एक और क्लास क्रिएट कर रहा हूं और इसका नेम दे दिया मैंने इनर क्लास, ठीक है। इस क्लास के अंदर भी कुछ मेथड्स या आप मेथड्स डिक्लेयर करना चाहते हो कर सकते हो। चलो मैं कर देता हूँ। पब्लिक वॉइड यहाँ पे दे देता हूँ डेटा नाम का मेथड, ठीक है। इस डेटा के अंदर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ system dot out dot print L N. यहाँ पे डेटा मैंने एक्स पास कर दिया जो कि आउटर क्लास का प्राइवेट डेटा है, उसको एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे बताना है क्या, स्टैटिक, तो ये हो गया static inner class. क्लियर है पॉइंट। अब मैं इसके बाहर जाके एक क्लास बना लेता हूँ, क्लास का नेम टेस्ट, या आप इसी क्लास के अंदर बना सकते हो, ठीक है। मेन मेथड, तो मेन मेथड क्रिएट किया और मैं यहाँ पे आउटर क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ, न्यू आउटर क्लास, और इस क्लास से हम क्या कर देंगे, आउट डॉट इन्फो को कॉल कर लेते हैं, ठीक है। क्लियर है पॉइंट, डन। अब नेक्स्ट है इनर क्लास, ठीक है। तो inner class I N N दे देता हूँ, रेफरेंस वेरिएबल कुछ भी दे सकते हो, न्यू इनर क्लास। इस तरीके से अगर जहां आप कॉल करते हो तो आपका ये एग्जीक्यूट नहीं होगा, क्योंकि इनर क्लास आउटर क्लास से बिलोंग्स करता है, ये ऑलरेडी हमने बताया आपको। तो यहाँ पे क्या लिखोगे आप, यहाँ पे लिखोगे outer class dot inner class, और यहाँ पे भी लिखोगे outer class dot inner class, जो आउटर क्लास से इनर क्लास बिलोंग्स करता है। अब मैं इसके रेफरेंस वेरिएबल से मैं क्या करता हूँ, कॉल करता हूँ डेटा नाम के मेथड, ठीक है, जो इनर क्लास के अंदर। चलिए इसको एक बार कंपाइल करके देखते हैं। कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर लिया और मेरा डेस्कटॉप पे फोल्डर है तो सीडी डेस्कटॉप पे चले जाता हूँ। जावा नाम का फोल्डर है तो CD Java, Java C, then file का नेम है इनर डॉट जावा। चलिए कंपाइल कर लेते हैं। कंपाइल्स में यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रहा है, नॉन स्टैटिक वेरिएबल, ठीक है। तो यहाँ पे आपका नॉन स्टैटिक वेरिएबल है, तो आप यहाँ पे क्या करोगे भाई, चलिए तो यहाँ पे बता देता हूं मैं, इसको भी, इसको अभी यहाँ पे, यहाँ पे स्टैटिक। चलिए एक बार फिर से मैं कंपाइल करता हूँ। कंपाइल्स फाइन, क्योंकि स्टैटिक बनाना पड़ेगा उसको, या नहीं भी बना सकते हो तो वो हटा दूंगा मैं, नेक्स्ट एग्जांपल बता करके दिखाता हूँ। तो java और क्लास का नेम है यहाँ पे टेस्ट। देखो यहाँ पे आउटर क्लास और ये ट्वेंटी आ रहा है आपका, ठीक है, ट्वेंटी इसका, इसमें आपका वैल्यू आ रहा है, ठीक है, क्लियर है पॉइंट, डन। स्टैटिक क्लास के अंदर स्टैटिक वेरिएबल, आपको जो स्टैटिक वेरिएबल को एक्सेस कर सकते हो तो आपको स्टैटिक बताना पड़ेगा। क्लियर है पॉइंट। ये है एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट, ठीक है, example number first. Example number second देखो, अगर मैं यहाँ पे इसको हटा दिया ये चीजें, ठीक है, और ये हटा ही देता हूँ मैं, वेरिएबल हटा ही देता हूँ क्योंकि स्टैटिक यूज कर रहा हूँ मैं इनर क्लास, तो यहाँ पे लिख देता हूँ static inner class, ठीक है। अब मैं चलाता हूँ, देखो देखो इट विल एग्जीक्यूट, चल रहा है, ये आउटर क्लास आ रहा है, ये इनर क्लास आ रहा है, inner static, static inner class, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे ये देखो डायरेक्ट मैं कॉल करता हूँ, चलिए लेट मी चेक, अब मैंने यहाँ पे डायरेक्ट कॉल किया, ठीक है, इनर क्लास का ऑब्जेक्ट बना के, आउटर क्लास का हम कुछ नहीं किए। देखो यहाँ पे एरर आ रहा है आपका, क्लियर है पॉइंट, डन, कोई डाउट। चलिए तो ये चीजें याद रखिएगा। अब प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि आपको अगर जहाँ स्टैटिक नहीं डिक्लेयर करते हैं, सपोज करो मैं दो मिनट के लिए स्टैटिक हटा दिया, अब मैं चलाता हूँ, देखो एरर आएगा, देखना, देखो एरर आया, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, error and enclosing instance that contains outer class dot inner class required, ठीक है, जो रिक्वायर्ड मतलब आउटर क्लास इनर क्लास को कंटेन करता है, ये वाले रेफरेंस वेरिएबल आपको यहाँ पे पास करना है। तो यहाँ पे क्या लिखना है भाई, यहाँ पे क्या लिखना है, यहाँ पे न्यू डॉट आउट। अगर जहां मैं ऐसे लिखता हूँ, अब मैं फिर से चलाता हूँ, देखो देखो न्यू डॉट आउटर क्लास, हमने कुछ कुछ गड़बड़ लिखा है क्या, यहाँ पे out dot new, out dot new outer class, हाँ इसको हटाओ, क्लियर है पॉइंट।
अब मैं फिर से इसको कंपाइल करता हूँ, देखो चला, देखो यहाँ पे चल रहा है। तो यहाँ पे ये हटाना पड़ेगा, ये आपको आउटर क्लास का रेफरेंस वेरिएबल पास करना पड़ेगा, ठीक है। अगर जहाँ आप इस तरीके से यूज करते हो तो यहाँ पे अगर जहाँ स्टैटिक डिक्लेयर कर देते हैं तो स्टैटिक को, जो static inner class है उसको कॉल करने के लिए आपको उसका इंस्टेंस पास करने की कोई जरूरत नहीं होता है आउटर क्लास की, ठीक है ना। देखो ये आपका डायरेक्टली कॉल हो जाएगा, देखो कंपाइल्स फाइन चल रहा है, आउटर क्लास इनर क्लास, ठीक है ना। तो आपको पता है कि अगर जहाँ हम स्टैटिक डिक्लेयर कर देते हैं या वेरिएबल को या मेथड को या क्लास को, तो उसको डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं, ये आपको पता होना चाहिए with the help of class name. तो आउटर क्लास नेम से डायरेक्टली इनर क्लास को हम इनर क्लास की डेटा को कुछ भी एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। ये स्टैटिक का, स्टैटिक बेसिकली कीवर्ड का बेनिफिट एडवांटेज है, ऐसे बोल सकते हो, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट। इसको हमने डिटेल्स में भी डिस्कस किया था, स्टैटिक वेरिएबल क्या होता है, स्टैटिक मेथड क्या होता है, स्टैटिक ब्लॉक क्या होता है, ठीक है ना। क्लियर। अगर जहाँ आप मेरे वीडियोस को स्टार्टिंग से फॉलो कर रहे हो तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी समझने में, ठीक है। चलिए, ये है static inner class. अब, अब स्टैटिक अगर जहाँ मैं इनर क्लास को हटा के आउटर को बना दूं तो ये कभी नहीं चलेगा, याद रखना। अगर जब मैं इसको यहाँ से हटा के यहाँ पे लगा देता हूँ आउटर में, ठीक है, आउटर जो क्लास है उसको हमने क्या बता दिया, स्टैटिक, तो ये कभी नहीं होगा। देखो कभी हो ही नहीं सकता है। मॉडिफायर स्टैटिक नॉट अलाउड है, कभी अलाउ नहीं होता, याद रखना, ठीक है। ये क्या होता है, public private by default default होता है, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट। चलिए, तो इतना आप लोग कीजिए, इसको आप क्या करो, नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, प्रैक्टिकल करोगे तभी कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, ठीक है ना। तो static inner class क्या होता है हमने डिस्कस किया, ठीक है, विद प्रैक्टिकल, ठीक है। इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, ठीक है। अपकमिंग वीडियोस में हम लोग देखने वाले हैं Anonymous inner class क्या होता है, कई बार पूछा गया वो भी इंटरव्यू में, ठीक है। तो हम लोग वो भी डिस्कस करेंगे अपकमिंग वीडियोस में। आज हमने static inner class के बारे में डिस्कस किया, थ्योरेटिकल प्रैक्टिकल, इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो, SUBSCRIBE करो यार। Thank you, bye bye.